हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल StudyMate official में। चलते हैं आज के gk के नए सेशन की ओर। क्वेश्चन नंबर एक, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का अधिकार है? तो ऑप्शन ए देखेंगे अनुच्छेद 107, ऑप्शन बी देखेंगे अनुच्छेद 108, ऑप्शन सी देखेंगे अनुच्छेद 109, ऑप्शन डी देखेंगे अनुच्छेद 110। बता दें दोस्तों कि संयुक्त अधिवेशन जो बुलाने का शक्ति है राष्ट्रपति का, वो अनुच्छेद 108 में, ऑप्शन नंबर बी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो की ओर। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में निर्वाचक मंडल के सदस्य नहीं होते हैं? ऑप्शन नंबर ए देखेंगे लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, ऑप्शन बी देखेंगे राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, ऑप्शन सी देखेंगे राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, ऑप्शन डी देखेंगे राज्य विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य। तो बता दें दोस्तों कि राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य के विधान परिषद का जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो भाग नहीं लेते हैं। ऑप्शन डी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। किस समिति ने पंचायतों को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने की सिफारिश की? तो ऑप्शन ए देखेंगे बलवंत राय मेहता समिति, ऑप्शन बी देखेंगे अशोक मेहता समिति, ऑप्शन सी देखेंगे एल एम सिंघवी समिति, ऑप्शन डी देखेंगे पी थुंगन समिति। तो बता दें दोस्तों कि एल एम सिंघवी समिति था जिसके द्वारा पंचायत को आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने की सिफारिश की थी। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा हमारा आंसर होगा। बता दें दोस्तों कि एल एम सिंघवी समिति का जो गठन हुआ था वह उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। और दोस्तों बता दें कि बलवंत राय मेहता समिति का जो गठन हुआ था वह उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। दोस्तों बता दें दोस्तों अशोक मेहता समिति का जो गठन हुआ था वह उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ था और पी थुंगन समिति का जो गठन हुआ था वह उन्नीस सौ अट्ठासी में हुआ था। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार की ओर। किस संविधान संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया? तो ऑप्शन ए देखेंगे दोस्तों चालीसवें संविधान संशोधन, ऑप्शन बी देखेंगे तैंतालीसवें संविधान संशोधन, ऑप्शन सी देखेंगे बयालीसवें संविधान संशोधन, ऑप्शन डी देखेंगे चौवालीसवें संविधान संशोधन। तो बता दें दोस्तों कि मौलिक कर्तव्य को जो था बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में इसको स्वर्ण सिंह समिति के द्वारा सिफारिश पर इसको जोड़ा गया था। ऑप्शन सी जो होगा हमारा आंसर होगा दोस्तों। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर। संविधान के भाग बारह में किससे संबंधित प्रावधान किया गया है? तो ऑप्शन ए देखेंगे केंद्र राज्य के मध्य वित्त का बंटवारा, ऑप्शन बी देखेंगे पंचायती राज व्यवस्था, ऑप्शन सी देखेंगे निर्वाचन आयोग, ऑप्शन डी देखेंगे संघ लोक सेवा आयोग। तो बता दें दोस्तों कि संविधान के भाग बारह में जो था केंद्र और राज्य के मध्य वित्त का बंटवारा किया गया है। तो ऑप्शन ए जो होगा हमारा आंसर होगा। बता दें दोस्तों कि भाग जो बारह है, भाग बारह है वो अनुच्छेद दो सौ अड़सठ से तीन सौ ए तक इसका चर्चा किया गया है। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः की ओर। संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है? तो ऑप्शन ए देखेंगे अनुच्छेद दो सौ उनचास।
ऑप्शन बी देखेंगे अनुच्छेद 250, ऑप्शन सी देखेंगे अनुच्छेद दो सौ बावन, ऑप्शन डी देखेंगे अनुच्छेद दो सौ तिरपन। तो बता दें दोस्तों कि अनुच्छेद दो सौ तिरपन जो है संसद को विधि निर्माण की शक्ति प्रदान करता है, तो ऑप्शन डी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात की ओर। आर्थिक आधार पर आरक्षण को किस संविधान संशोधन द्वारा स्वीकारा गया है? तो ऑप्शन ए देखेंगे 101 संशोधन, ऑप्शन बी देखेंगे 103वां संशोधन, ऑप्शन सी देखेंगे 102वां संशोधन, ऑप्शन डी देखेंगे 104वां संशोधन। तो बता दें दोस्तों आर्थिक आधार पर आरक्षण को जो था वो 103वां संशोधन द्वारा इसको स्वीकारा गया है, तो ऑप्शन बी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। किस शासक को उसके सिक्के पर बीना बजाते हुए दर्शाया गया है? तो ऑप्शन ए देखेंगे समुद्रगुप्त, ऑप्शन बी देखेंगे Chandragupta Maurya, option number C देखेंगे स्कंदगुप्त, ऑप्शन नंबर डी देखेंगे कनिष्क। तो बता दें दोस्तों कि बीना बजाते हुए समुद्रगुप्त को दर्शाया गया है उसके सिक्के पर, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। चौदहवीं सदी के पूर्व का बगोज कोई अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन ए देखेंगे फारस, ऑप्शन बी देखेंगे काबुल, ऑप्शन सी देखेंगे लंगमान, ऑप्शन डी देखेंगे एशिया माइनर। बता दें दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो होगा एशिया माइनर में प्राप्त हुआ है। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस की ओर। निम्न में से किस शासक ने संपूर्ण श्रीलंका पर विजय प्राप्त की? तो ऑप्शन ए देखेंगे राजराज प्रथम, ऑप्शन बी देखेंगे राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन सी देखेंगे कृष्णदेव राय, ऑप्शन डी देखेंगे आदित्य प्रथम। तो बता दें दोस्तों कि संपूर्ण श्रीलंका पर जो था राजेंद्र प्रथम ने विजय प्राप्त किया था। ऑप्शन नंबर बी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। न्याय दर्शन के प्रवर्तक कौन है? तो ऑप्शन ए देखेंगे कनाद, ऑप्शन बी देखेंगे विश्वामित्र, ऑप्शन सी देखेंगे कपिल, ऑप्शन डी देखेंगे गौतम। तो बता दें दोस्तों कि न्याय दर्शन का जो प्रवर्तक थे वो गौतम है। ऑप्शन नंबर डी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। निम्नलिखित में से किस संगठन का नाम वर्ष अठारह सौ पचासी में बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया? तो ऑप्शन ए देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय संघ, ऑप्शन बी देखेंगे British Indian association, option C देखेंगे British India society, option D देखेंगे इंडियन एसोसिएशन। तो बता दें दोस्तों कि भारतीय राष्ट्रीय संघ का अठारह सौ पचासी में नाम बदलकर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया? तो ऑप्शन ए देखेंगे बहलोल लोदी, ऑप्शन बी देखेंगे मोहम्मद बिन तुगलक, ऑप्शन सी देखेंगे फिरोज शाह तुगलक, ऑप्शन डी देखेंगे गयासुद्दीन तुगलक। तो बता दें दोस्तों कि इब्न बतूता जो था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। और बता दें इसका शासनकाल जो था दोस्तों तेरह सौ तैंतीस से लेकर तेरह सौ बयालीस तक यह भारत में रहा था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। किस प्रसिद्ध नेता ने विभाजन को कांग्रेस का विश्वासघात बताते हुए कहा कि खुदाई खुद मतगारों की भेड़ियों के आगे फेंका जा रहा है? ऑप्शन ए देखेंगे दोस्तों अबुल कलाम आजाद, ऑप्शन बी देखेंगे गोविंद बल्लभ पंत, ऑप्शन सी देखेंगे खान अब्दुल गफार खान, ऑप्शन डी देखेंगे सरदार पटेल। तो बता दें दोस्तों हमारा आंसर जो होगा खान अब्दुल गफार खान होगा, ऑप्शन नंबर सी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो ऑप्शन ए देखेंगे C R Das, option B देखेंगे दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन सी देखेंगे बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन डी देखेंगे गोपाल कृष्ण गोखले। तो बता दें दोस्तों महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु जो थे वो गोपाल कृष्ण गोखले थे। ऑप्शन नंबर डी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर। अरुणा असफ अली का संबंध किस स्वतंत्रता संघर्ष से था? तो ऑप्शन ए देखेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन जो 1930 में हुआ था। ऑप्शन बी देखेंगे दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 में हुआ था। फिर ऑप्शन सी देखेंगे दोस्तों असहयोग आंदोलन जो 1920 से 22 तक हुआ था। और ऑप्शन डी देखेंगे दोस्तों स्वदेशी आंदोलन जो 1905 में हुआ था। तो इसमें बताना है दोस्तों अरुणा असफ अली का संबंध किस आंदोलन से था? तो भारत छोड़ो आंदोलन से था। ऑप्शन बी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। कलकत्ता में हिंदू कॉलेज का संस्थापक कौन थे? तो ऑप्शन ए देखेंगे डेरोजियो, ऑप्शन बी देखेंगे ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ऑप्शन सी देखेंगे केशव चंद्र सेन, ऑप्शन डी देखेंगे राजा राम मोहन राय। तो बता दें दोस्तों कलकत्ता में हिंदू कॉलेज के जो संस्थापक थे राजा राम मोहन राय थे। इनके सहयोगी के रूप में डेविड हेयर और अलेक्जेंडर डफ डफ ने मिलकर 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना किया था दोस्तों। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। नामचा बरवा हिमालय किस श्रेणी में स्थित है? तो ऑप्शन ए देखेंगे ट्रांस हिमालय, ऑप्शन बी देखेंगे हिमाद्री या बृहत हिमालय, ऑप्शन सी देखेंगे शिवालिक श्रेणी, ऑप्शन डी देखेंगे लघु या मध्य हिमालय। तो बता दें दोस्तों नामचा बरवा जो है वो हिमाद्री या बृहत हिमालय का भाग है। ऑप्शन नंबर बी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। पटना के समीप गंगा नदी किस दिशा से आकर गंडक में मिलती है? तो ऑप्शन ए देखेंगे पूरब, ऑप्शन बी देखेंगे पश्चिम, ऑप्शन सी देखेंगे उत्तर, ऑप्शन डी देखेंगे दक्षिण। तो बता दें दोस्तों पटना के समीप गंगा नदी जो उत्तर दिशा में आकर गंडक में मिलती है, ऑप्शन नंबर सी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। बिहार में टाल के क्षेत्र का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो ऑप्शन ए देखेंगे पटना से मोकामा, ऑप्शन बी देखेंगे भागलपुर से पूर्णिया, ऑप्शन सी देखेंगे पटना से हाजीपुर, ऑप्शन डी देखेंगे समस्तीपुर से दरभंगा। तो बता दें दोस्तों बिहार में जो जो टाल क्षेत्र है वो पटना से मोकामा तक है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्कीस की ओर।
नदियों का विसर्प वाहिका जो गोखुल झील के रूप में पाई जाती है वो क्या कहलाती है? तो ऑप्शन ए देखेंगे चौर, ऑप्शन बी देखेंगे तराई क्षेत्र, ऑप्शन सी देखेंगे मन, ऑप्शन डी देखेंगे उपतराई क्षेत्र। तो बता दें दोस्तों नदियों का विसर्प वाहिक जो गोखुल झील के रूप में पाई जाती है वह मन कहलाती है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर। चंदन का मैदान बिहार के किस भाग में स्थित है? तो ऑप्शन ए देखेंगे उत्तर पश्चिम बिहार, ऑप्शन बी देखेंगे दक्षिण पूर्व बिहार, ऑप्शन सी देखेंगे उत्तर पूर्व बिहार, ऑप्शन डी देखेंगे दक्षिण पश्चिम बिहार। तो बता दें दोस्तों कि चंदन का जो मैदान है बिहार के दक्षिण पूर्व बिहार में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। दामोदर घाटी निगम की स्थापना कब हुई थी? तो ऑप्शन ए देखेंगे सात जुलाई उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन बी देखेंगे दस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन सी देखेंगे सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस, ऑप्शन डी देखेंगे दस जुलाई उन्नीस सौ उनचास। तो बता दें दोस्तों दामोदर घाटी निगम का जो स्थापना हुआ था वह सात जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को। ऑप्शन नंबर सी जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर। आयतन की दृष्टि से साफ पानी की सबसे बड़ी झील कौन है? तो ऑप्शन ए देखेंगे बैकाल, ऑप्शन बी देखेंगे तंगानिका, ऑप्शन सी देखेंगे सुपीरियर, ऑप्शन डी देखेंगे असल। तो बता दें दोस्तों आयतन की दृष्टि से सबसे साफ पानी का सबसे बड़ी झील जो है वो बैकाल झील है। ऑप्शन नंबर ए जो होगा हमारा आंसर होगा। चलते हैं दोस्तों आज के आखिरी क्वेश्चन की ओर। वर्तमान में हीरे का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में किया जाता है? तो ऑप्शन ए देखेंगे दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन बी देखेंगे ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन सी देखेंगे रूस, ऑप्शन डी देखेंगे बोत्सवाना। तो बता दें दोस्तों कि वर्तमान में हीरे का सर्वाधिक उत्पादन जो है रूस करता है। ऑप्शन नंबर सी जो होगा हमारा आंसर होगा। दोस्तों आज का सेशन यहीं पर समाप्त होता है। अगले वीडियो में फिर आएंगे हम 25 क्वेश्चन लेकर। जब तक वीडियो पर बने रहें। वीडियो पसंद आया लाइक सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। जय हिंद।